Hello friend, welcome to my channel. Friends, आज की इस वीडियो में हम शेयर करने वाले हैं डिज़ाइनर गाउन के चोली का पार्ट पूरा, स्टिचिंग एंड कटिंग दोनों रहेगा इसमें, जिसके लिए हमने साड़ी ली है एक और हमने अस्तर का कपड़ा सिर्फ चोली में लगाना है तो हमने कम ही लिया है, 80 सेंटीमीटर अस्तर का कपड़ा लिया है। अस्तर के कपड़े को हमने चार लेयर में रखा है। देखिए ये चार लेयर हैं इसकी और ये बंद साइड मेरी तरफ है। सबसे पहले हम इसे ऊपर की तरफ से सीधा कर लेंगे लाइन ड्रॉ करके। उसके बाद हम शोल्डर का निशान लगाएंगे छः इंच पर स्टैंडर्ड साइज़ के लिए और यहाँ पर मैं आर्म होल का निशान लगाऊंगी साढ़े छः इंच पर। इस प्रकार से साढ़े छः इंच पर निशान लगाते हुए स्केल लेकर हमें इस निशान को सीधा सीधा ड्रॉ कर देना है। फ्रेंड्स, उसके बाद हमें यहाँ पर लंबाई देखना है। आपकी जितनी भी तैयार लंबाई है हमें उसमें एक इंच प्लस करके रखना है। मेरी लंबाई तेरह इंच थी तो मैंने यहाँ पर एक इंच प्लस करके चौदह इंच पर निशान लगाया है। अब इस निशान को हम सीधा कर लेंगे। उसके बाद हम बैक आर्म होल के लिए आधा इंच बाहर की तरफ एक निशान लगा देंगे इस तरह से। अब इस निशान को हमें शोल्डर वाले निशान से मिला देना है, देखिए इस तरह, ठीक है। अब हमें चेस्ट की मार्किंग करना है। चेस्ट है यहाँ पे बत्तीस इंच, तो मैंने उसमें दो इंच प्लस किया तो चौंतीस इंच होता है। अब मैं चौंतीस को चार से डिवाइड करूँगी तो आएगा साढ़े आठ इंच। तो मैं यहाँ पर साढ़े आठ इंच पर निशान लगा दूँगी और ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसे मैं एक इंच का मार्जिन ले लूँगी। देखिए इसी प्रकार से हमें कमर की मार्किंग करनी है। यहाँ पर कमर है अट्ठाईस इंच, तो मैं दो इंच प्लस करूँगी तो तीस होती है। तीस को चार से डिवाइड करूँगी तो साढ़े सात इंच आता है। तो साढ़े सात इंच पे निशान लगाने के बाद मैंने यहाँ पर भी एक इंच मार्जिन ले लिया है और दोनों को स्ट्रेट कर दिया है इस प्रकार से। अब मैं आर्म होल में गोलाई इस तरह से दूंगी, देखिए इस तरह से फ्रंट और ये बैक दोनों आर्म होल में हमने गोलाई दे दी है। अब हम यहाँ पे नेक ड्रॉ करेंगे। नेक की विड्थ मैं रखूँगी पौने तीन इंच और नेक की लेंथ मैं यहाँ पर रखूँगी चार इंच। इस तरह से चार इंच लेकर लेंथ और मैं यहाँ पर एक बॉक्स बना लूँगी और इसमें हम नेक का कोई सा भी पैटर्न दे सकते हैं। मैंने यहाँ पे राउंड नेक का पैटर्न दिया है। चलिए अब इसे कटिंग कर लेते हैं।
देखिए, ये हमने कटिंग कर लिया है। अब हमें इसमें कट लगा लेना है मेन पॉइंट्स पे। उसके बाद हम अपने फ्रंट और बैक पार्ट को अलग-अलग कर देंगे। देखिए, इस तरह से हमें अपने फ्रंट, ये हमारा बैक पार्ट है और ये हमारा फ्रंट पार्ट है। हम बैक को अलग करते हुए फ्रंट को ये जो हमने आर्म होल का निशान लगाया था इसे भी हम कटिंग कर लेंगे। अब हमने अपनी साड़ी को इस तरह से चार लेयर में जमा लिया है और हम अपने बैक पार्ट को रखते हुए यहाँ पर दोनों पार्ट्स को एक साथ कटिंग कर लेंगे। इस तरह से आधे आधे इंच का मार्जिन छोड़ते हुए, और हमने इसमें कट भी लगा लिए हैं। देखिए, अब हम इसे अलग-अलग करेंगे। इस तरह से हमें अलग करते हुए फ्रंट वाले पार्ट को उठाना है और इस पार्ट के ऊपर रख देंगे। देखिए, इस तरह से। अब इसका भी ये जो आर्म होल का एक्स्ट्रा कपड़ा है हम उसे भी कटिंग कर लेंगे, थोड़ा सा साइड से छोड़ते हुए। देखिए, इस तरह से हमने इसे भी कटिंग कर लिया है। फ्रेंड, ये हमारा फ्रंट और ये बैक पार्ट हो गया है। अब हम यहाँ पर एक पार्ट को और कटिंग करेंगे जो कि सिर्फ साड़ी के कपड़े से हमें करना है। देखिए, चार लेयर में कपड़े को रख लिया है और अपने फ्रंट पार्ट को उठाकर इस तरह से जमाना है। हमें ऊपर की तरफ दो इंच कपड़े को एक्स्ट्रा छोड़ना है और दो इंच कपड़े को हमें नीचे की तरफ एक्स्ट्रा लेना है और इस प्रकार से हमें इसकी कटिंग कर लेना है। देखिए फ्रेंड, यहाँ पर हमने कटिंग कर ली है। अब मैं इसे आपको खोल कर दिखा देती हूँ कपड़े को। देखिए, ये पूरी साड़ी का कपड़ा है। अब देखिए फ्रेंड, सबसे पहले हमें मशीन पर आना है और हमें अपना फ्रंट पार्ट ले लेना है जो कि अस्तर और मेन फैब्रिक दोनों रहेंगे। अब हम इसे चारों तरफ से सिलाई लगाकर अच्छे से जो है अटैच कर लेंगे ताकि हमें इसमें डिज़ाइन बनाने में आसानी हो और कपड़ा स्लिप ना हो। देखिए, यहाँ पर मैंने पूरे ही मेन फैब्रिक में और अस्तर में सिलाई चारों तरफ से लगा ली है। फ्रेंड, अब हम इसे साइड में हटा देते हैं। अब ये जो हमने डिज़ाइन के लिए कपड़ा कटिंग किया था अलग से, इसे हम सबसे पहले इस तरीके से रखते हुए तीन इंच कपड़ा यहाँ पे छोड़ देंगे। देखिए, इस तरह से तीन इंच कपड़ा छोड़ते हुए यहाँ पर हमें सीधी मशीन चला देना है और उसके बाद यहाँ से हमें प्लेटें डालना शुरू करना है, जो कि हम यहाँ से बॉक्स प्लेट डालेंगे, जो कि मैं यहाँ पर डेढ़ इंच की बना रही हूँ। अगर आप चाहते हैं दो या ढाई या तीन इंच की बनाना तो वो भी बना सकते हैं आप कपड़े के हिसाब से, जितनी भी चौड़ी प्लेट्स आपको पसंद हो। मैंने यहाँ पर सिर्फ डेढ़ इंच चौड़ी प्लेट्स बनाई हैं।
इस तरह से हमें ऊपर की तरफ अच्छे से कपड़े को पकड़ना है और डेढ़ डेढ़ इंच की बॉक्स प्लेट बनाते जाना है पूरे ही कपड़े में। इस प्रकार से हमें अच्छे से प्लेट्स बना लेना है और लास्ट में हमें ढाई से तीन इंच यहाँ पर भी कपड़े को छोड़ देना है और इस प्रकार से सिलाई लगा लेना है। और नीचे की तरफ भी हम उन्हीं प्लेट्स को जमाते हुए अच्छे से सेट करेंगे, सिलाई लगा लेंगे। देखिए फ्रेंड, यहाँ पर हमने सभी प्लेट्स को बना लिया है, दोनों साइड से सिलाई लगाकर अटैच कर लिया है अच्छे से। अब हम इसे इस तरह से पकड़ेंगे दोनों कॉर्नर को मिलाते हुए और एक सेंटर में कट लगा लेंगे। देखिए इस तरह से हमने सेंटर में कट लगा लिया है। ये कट और हमारी चोली में जो हमने ऊपर सबसे सेंटर में कट लगाया था, इन दोनों को अब हमें मिला देना है। इस प्रकार से हमें इसे मिलाते हुए रखना है और इस पार्ट को हम उल्टा रखेंगे। देखिए अब जो है हमें ये बॉक्स प्लेट वाले पार्ट को और चोली वाले पार्ट को दोनों को सिलाई लगाकर चारों तरफ से अटैच कर देना है। ये हमारे चोली के पार्ट में डिज़ाइन रहेगा बॉक्स प्लेट वाला, जो कि आगे की तरफ आएगा। बहुत ही अच्छा लगता है ये डिज़ाइन। देखिए फ्रेंड, यहाँ पर जो है मैंने अटैच कर दिया है चारों तरफ से बॉक्स प्लेट वाले पार्ट को चोली वाले पार्ट से। और इस प्रकार से मैं साइड का जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे भी कटिंग कर दूंगी ताकि हमारे चोली वाले पार्ट में बिल्कुल फिनिशिंग आ जाए। देखिए हमने इसे अच्छे से फिनिशिंग से कटिंग कर लिया है। देखिए इसकी प्लेट्स कितनी अच्छी सेट हुई हैं यहाँ पे फ्रंट साइड में, बहुत ही फिनिशिंग के साथ में। अब हम इसके नेक तैयार करेंगे, जो कि मैंने पहले से कटिंग कर लिए थे और मैंने इस प्रकार से एक प्लेन कपड़े में इन गलों को चिपका लिया है गरम प्रेस की मदद से। देखिए ये हमारे फ्रंट और बैक पार्ट हैं जिसमें हम नेक बनाएंगे इस तरह से सेंटर में रखते हुए। देखिए हम बैक पार्ट में नेक बनाएंगे और उसके नीचे एक चौकोर डिज़ाइन भी बनाएंगे। देखिए यहाँ पर क्रीज से क्रीज को मिलाते हुए मैंने नेक को सेट कर लिया है और चारों तरफ से नेक के साइड से चिपकाते हुए सिलाई लगा दी है मैंने। अब यहाँ पर कटिंग करना है हमें। आधा इंच का कपड़ा छोड़ते हुए यहाँ पे हमें गले को कटिंग कर देना है इस प्रकार से, जो हमारे गले का पैटर्न है।
उस पैटर्न के हिसाब से हमें अच्छे से गले को कटिंग करना है और उसके बाद हम पूरे गले में छोटे-छोटे कट्स लगा लेंगे। देखिए कट लगा लिए हैं मैंने। अब हम इस तरह से गले को पीछे की साइड पलट देंगे। पलटने के बाद एक फिनिशिंग से हमें टॉप स्टिच लगा लेना है गले के ऊपर, जिससे हमारी गले वाली सिलाई पक्की हो जाए। देखिए गला बनकर तैयार हो गया है। हमारा फ्रंट पार्ट बिल्कुल रेडी है। अब हमें बैक पार्ट रेडी करना है। बैक पार्ट को भी मैंने क्रीज से मिलाकर पिन लगा लिए हैं और ये वाले डिज़ाइन को मैं इस प्रकार से फोल्ड करूँगी और इस प्रकार से क्रीज बना लूँगी और सेंटर में इस तरह से अच्छे से रखकर अटैच कर दूँगी पिन की मदद से। और उसके बाद हम यहाँ पर इन दोनों पैटर्न्स में चारों तरफ से अच्छे से सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद जो है हमें अच्छे से इन पैटर्न्स को कटिंग करना होता है फिनिशिंग के साथ। देखिए इस प्रकार से कपड़ा छोड़ते हुए हमें गले को कटिंग करना है और इसे भी हमें इस तरह से कट लगाकर और चारों तरफ से आधे इंच का कपड़ा छोड़ते हुए कटिंग कर लेना है इसकी भी। और अब हमें यहाँ पर इन दोनों में छोटे-छोटे कट्स लगाना है और कॉर्नर पे हमें अच्छे से कट लगाना है ताकि ये अच्छे से पलट जाए।
देखिए, इसे मैंने अच्छे से पीछे साइड पलट दिया है। अब मैं इसमें पैटर्न में और नेक पे सिलाई लगा लूँगी, टॉप स्टिच जिसे हम कहते हैं। उसके बाद मैं आपको फाइनल लुक दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड, हमारे फ्रंट और बैक पार्ट बनकर रेडी हो गए हैं बहुत ही खूबसूरती के साथ और बहुत ही कम समय में। आप ये पैटर्न ज़रूर ट्राई करें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप फुल वीडियो देखना चाहते हैं इस गाउन का कंप्लीट वीडियो तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बोलें, हम आपके साथ ये वीडियो भी शेयर करेंगे। Thanks for watching.